हेलो डोग लवर्स जो आपको मेरी टेबल के ऊपर दिख रही है केलशेम की जो ये टेबलेट ये चीवबल टेबलेट आती है इस टेबलेट के बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा क्योंकि बहुत से जो डोग होते हैं जो क्या कि जो टेबलेट हो है लिक्विड नहीं खा पाते हैं तो बहुत बार इस परकार की शिकाइट आती है जितने भी पेट लवर्स होते हैं उनकी बार बार शिकाइट रहती है कि हमारे जो डोग हैं चोटे पपी हैं बड़े अडल्ट हैं वह मेडेसें नहीं ले पाते हैं तो इनकी सुविदा के लिए मैं आपको ये टेबलेट लेके हैं ये टेबलेट ये आप अपने डोग को खिलाएंगे आराम से खा जाएगा किसी भी तरह कि कोई भी दिकत आपका डोग नहीं करेगा देखो ये टेबलेट क्या काम करती है ये आप अपने डोग को खिलाएंगे तो ये आपके डोग में ये किसी भी तर स्ट्रोंग बोन जैसे आप अपने डोग की रखना चाते हैं जैसे ताकि आपका डोग कहीं से भी खेले कुदे या कहीं से भी जंप लगए तो उसकी जो बोन होती हैं क्रेक ना हो तो आप इस केल्शियम जो टेबलेट आती हैं इस च्यूबल टेबलेट इस टेबलेट का प्रियोग अपने डोग में कर सकते हैं इसी तरह से आप अपने डोग की फास्ट ग्रोथ के लिए इदि आप जैसे चोटा पपी है उसे आप अच्छी ग्रोथ देना चाहते हैं तो भी आप इस टेबलेट का प्रियोग कर सकते हैं या उनकी जो शरीर की साइज है वो अच्छी बनाना चाहते हैं तो भी आप इसका प्रियोग अपने जो पपव है अडल डोग है उनके अंद के लिए आप इस टेबलेट का परियोग अपने चोटे पपी बड़े डोग में कर सकते हैं इसी तरह से चोटे पपी में इस तरह की केल्सियम की बोन की जूरू इसलिए जूरूत होती है कि उन्हें ग्रोथ की ज्यादा जूरूत होती है हडिया ज्यादा मजबूत हो तो आप दे सकते हैं, इसी तरह से यापका अदल डोग हो गए है, उमर ज्यादा ले चुका है, तो उसके अंदरार केल relação की डिपसेंसी हो जाती है, साथ मैंगनेस्यम और फास्पोर्स की डिपसेंसी हो जाती है, जिसक वज़े से आपका डोग के ब rear लंगडा करके चलता है, चलने में दिकत आती है उटने बैडने में दिकत आती है कईबर आपके डोग में पेरलाइसिस की भी सिकाईत हो जाती है तो इन सभी की समस्याओं की समाधान के लिए आप उन्हें जो एकल्सियम टेबलेट आती है वह दे सकते हैं एदि आपके डोग की हड़ियां आपने देखा हो गए कईबराज के जो डोग होते हैं उनकी जो पैर हैं वो मुड़ जाते हैं या घूम जाते हैं तो भी आप इस टेबलेट का परियोग उनके लिए कर सकते हैं इसी तरह से आपका जो छोटे पपी या बड़े जो डोग होते हैं वह एदी एपसिस्त पदार्थ खाना स्टार्ट कर देते हैं जीसे चमड़ा है प्लास्टिक है अपनी खुद की लेटरिंग है पेसाब है अधर जो पीना स्टार्ट कर देते हैं तो भी आप यह जो टेब वो दे सकते हैं क्योंकि जो भी एडी pregnancy stage के अंगायत उनमें calcium की जच़एदा जुरुत होती है यह दियरεν होने के बद यह दी उसकी delivery भी हो जाती है तो उसके बाद में भी आप जो female category की जो माददा हैं उन्हें आप जो calcium जो यह चिबल टेबलेट आती है वो आप अपने डोग को दे सकते हैं इसे आसानी से भी चबा लेता है देखो यह इस तरह की एक टेबलेट आती है जो आप अपने डोग को दे सकते हैं इस परकार से 50 इसमें आती है तो इस तरह की टेबलेट आती है आपका डोग अपने आप खा लेगा किसी में मिलाकर के देने की जुरूत नहीं है आप उसे सामने डालो अपना डोग आपका डोग आसानी से सबा लेगा रहे बात इसकी डोज की यदि आप अपने डोग का जिनका बोडिवेट 20 कजी है 20 कजी बोडिवेट तक आप से 1 से 2 टेबलेट एक साथ आप अपने डोग को सुबह और स्याम दे सकते हैं इसी तरह से 20 कजी से ज़्यादा डोग है तो इन्हें आप 2 से 4 टेबलेट एक साथ भी आप खिला सकते हैं इसी तरह से आपके डोग का body weight 20 kg सी कम है 10 kg तक है तो आप इससे 1 tablet आपके दे सकते हैं जैसे छोटे breed के डोग है हैं जैसे posterian पग़ है हैं तो इसे आप एक tablet शुबह और एक tablet सी हम दे सकते हैं बड़े breed के डोग हैं जर्मन हैं अडल्ट हैं तो आप अपने डोग को यह टेबलेट खिलाएं बहुत यह अचा फायदा होगा जो 50 टेबलेट आती हैं इनकी लगबग दो सुगुन चालिस रूपे के लगबग यह आती है डूल्स का जो है यह प्रोडक्ट है जो आपको दिख भी रहा है इसी तरह से इसकी जो अधर टेब टेबलेट आती है विटामिन्स की जो आती है इनके बारे में आपको अलग से एक वीडियो लेकर करके आऊंगा यह दि आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगी है जो यह केल्शियम जो टेबलेट आती है उन पर तो निशे जाके आप कमेंट में भी कर सकते हैं लाइक भी क दिखते रहें इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें यह दिए आपने वी चैनल को यह दिए सब्सक्राइब ने किया है तो सब्सक्राइब कर ले क्योंकि डो के बारे में वी चैनल पर आप समय समय पर बहुत अच्छी और नुलिजबर वीडियो आने वाली हैं थैंक्स धन्यवाद